बिहार के गवर्नर श्री फागू चौहान जी, बिहार के मुख्यमंत्री श्री नितिश्कुमार जी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी, केंद्रिय और राज्य मंत्री मंदल के अन्य सभी सदस्य, सामसद्गन, विधायक गन और मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज जिन चार योजनाओं का उद्गाटन हो रहा है, उनमें पट्ना शहर के बेवूर और करम लिचक में सीवर ट्रिट्मेंट प्लांट के अलावा, अम्रुत योजना के तहट सिवान और शप्रा में पानी से जुड़े प्रोजेक्स भी शामिल है, इसके अलावा मुंगेर और जमालपूर में पानी की कमी को दूर करने वाली जलापूर्ती परियोजनाओं और मुझफुरपूर में नमामी गंगे के तहट जीवर फ्रंट डेवलप्मेंट स्किम का भी आज सिलान्यास किया गया है, शहरी गरीबों, शहर में रहने वाले मद्यमबर के साथियों का जीवन, आसान बनाने वाले इन नई सुविधाओं के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, आज का एक कारक्रम एक विशेश दिन पर हो रहा है, आज हम एंजीनियर दिवस भी मना रहे हैं, अभियन्ता दिवस, ये दिन देश के महान एंजीनियर, एम विश्वेश फरयाजी, उनकी जन्म जन्ति का है, उनी की स्मृति को समर्पीत है, हमारे भारतिय इंजीनियरों ने हमारे देश के निर्माण में और दुनिया में भी अभूत पुर्व योगदान किया है, चाहे काम को लेकर समर्पन हो, या उनकी बारिक नजर, भारतिय इंजीनियरों की दुनिया में एक अलग ही पहचान है, ये सच्चाई है और हमें गर्व है कि हमारे इंजीनियर देश के विकास को मजबूती से आगे बढ़ा रहे हैं, 130 करोड देशवासियों की जीवन को बहतर कर रहे हैं, मैं इस अवसर पर सभी इंजीनियरों को, उनकी निर्मान शक्ति को आदर पुर्वक नमन करता हूँ, राष्ट निर्मान के इस काम में बहुत बड़ा योगदान बिहार का भी है, बिहार तो देश के विकास को नई उचाई देने वाले लाखो इंजीनियर देता है, बिहार की धर्तितो, आविश्कार और इनोवेशन की परियाय रही है, बिहार के कितने ही बेटे, हर साल देश के सबसे बड़े इंजीनियरिक समस्तानों में पहुंचते हैं, अपनी चमक भी खेरते हैं, आज जो परियोजनाय पुरी हुई हैं, और वो योजनाय जिस पर काम शुरू किया गया है, उन्हें पुरा करने में भी बिहार के इंजीनियरों की बड़ी भूमी का है, मैं बिहार के सभी इंजीनियरों को भी विशेशत तोर पर आज के इस इंजीनियर दिवस की बढ़ाई देता हूँ, साथियों, बिहार अईतिहासिक नगरों की धर्ती है, यहां हजारों सालों से नगरों की एक समृत्य विरासत रही है, प्राचीन भारत में गंगा घाटी के इर्दगिर्द, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनिति गुरुप से सम्रुद्ध और संपन नगरों का विकास हुआ, लेकिन गुलामी के लंबे कालखन ने इस विरासत को बहुत नुक्सान पहुँचाया, आजादी के बाद के शुरू आती कुछ दिनों में बिहार को बड़े और विजनरी नेताओं का नेतुर तो मिला, जिनोंने गुलामी के काल में आई विकृतियों को दूर करने की बरसक कोशिच भी की, लेकिन इसके बाद एक दोर ऐसा भी आया जब बिहार में मूल सुविधाओं के निर्मार के बजाए, राज्य के लोगों को आधूनिक सुविधाएं देने के बजाएं, प्राख्पिकताएं और प्रतिबद्दताएं पूरी तरह बदल गई, नतीजा ये हुआ कि राज्य में गवर्नन्स से फोकस ही हट गया, इसका परणाम ये हुआ कि बिहार के गाउं और ज्यादा पिछड़ते गए, और जो शहर कभी समृत्ती का प्रतिख थे, उनका इंफ्रास्ट्रक्टर बढ़ती आबादी और बदलते समय के हिसाब से अप्ग्रेड हो ही नहीं पाया, सडके हो, गलियां हो, पीने का पानी हो, सिवरेज हो, ऐसी अनेक मुल्ट समस्याओं को तो, याने या तो उसको ताल दिया गया, या फिर जब इन से जुड़े काम हुए, वो गोटालों की भेट चड़ गए, साथियों, जब शासन पर स्वार्थ निती हावी हो जाती है, वोट बैंक का तंत्र सिस्टम को दबाने लगता है, तो सबसे ज़्यादा असर समाज के उस वर्ग को पढ़ता है, जो प्रताडित है, बंचित है, शोशित है, बिहार के लोगों ने इस दर्द को दसकों तक सहा है, जब पानी और सिवरेज जैसी मूल जरुरतों को पूरा नहीं किया जाता, तो दिक्कते हमारी माताओं बेहनों को ज़्यादा होती है, गरीब को होती है, दलीत को होती है, पिछडों, अति पिछडों को होती है, गंदगी में रहने से, मजमूरी में, गंदा पानी पिने से, लोगों को बिमारिया पकड़ लीती है, ऐसे में उसकी कमाई का एक बड़ा हिस्सा इलाज में लग जाता है, कई बार, परिवार, अनेक वर्षों तक कर्ज तले दब जाता है, इन परिस्तितियों में बिहार में एक बहुत बड़े वर्ग ने कर्ज, बिमारी, लाचारी, अनपड़ता को अपना भाग्यमान लिया था, इस प्रकार से सरकारों की गलत प्रात्विक्ताओं के कारण, समाज के बड़े वर्ग के आत्मे विश्वास पर गहरी चोट की गई, गरीब के साथ इससे बड़ा अन्याएं भला क्या हो सकता था, साथियों, बीते डेड़ दसक से, नितिश जी, सुसिल जी और उनकी टीम, समाज के इस सबसे कमजोर वर्ग के आत्मे विश्वास को लोटाने का बरपूर प्रयास कर रही है, विशेश तोर पर जिस प्रकार बेटियों की पढ़ाई निखाई को पंचायत, राज, सहीत, स्थानिय निकाई में, बंचीत, सोशित, समाज के साथियों की भागिदारी को प्रात्विक्ता दी गई है, उससे उनका आत्मविश्वास बढ़ रहा है, साल 2014 के बाद से तो एक प्रकार से बुनियादी सुविदाओं से जुड़ी योजनाओं का करीब करीब पुरा नियंत्रण, ग्राम पंचायत या स्थानिय निकाईों को दे दिया गया है, अब योजनाओं की प्लानिंग से लेकर अमली करन तक और उनकी देखरेक का काम, उसका जिम्मा अब स्थानिय निकाई, स्थानिय जरूरतों के हिसाब से कर पा रहे हैं, यही कारण है कि अब केंद्रों और बिहार सरकार के साजा प्रयासों से बिहार के शहरों में पीने के पानी और सिवर जैसी मूल सुविदाओं के धाचे में निरंतर सुधार हो रहा है, मिशन अमरुत और राज्य सरकार की योजनाओं के तहट, बीते चार-पांच सालों में बिहार के सहरीक शेत्र में लाखों परिवारों को पानी की सुविदा से जोड़ा गया है, आने वाले वर्षों में बिहार देश के उन राज्यों में होगा, जहां हर गर पाईप से पानी पहुँचने लगेगा, ये बिहार के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी होगी, बिहार का गवरो बढ़ाने वाली बात होगी, आपने इस बड़े लक्ष की प्राप्ति के लिए कोरोना के इस संकट काल में भी बिहार के लोगों ने निरंतर काम किया है, बीते कुछ महिनों में बिहार के ग्रामिन शेत्र में 57 लाग से जादा परिवारों को पानी के कनक्शन से जोड़ा गया है, इसमें बहुत बड़ी भूमिका प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान ने भी निवाई है, हमारे हजारों स्रमिक साथी जो कोरोना की वज़र से दूसरे राज्यों से बिहार लोटे, उन्होंने ये काम करके दिखाया है, जल जीवन मिशन की ये तेजी बिहार के मेरे इन परिश्रमी साथियों को ही समर्पित है, बिते एक साल में जल जीवन मिशन के तहट पुरे देश में दो करोड से ज़्यादा पानी के कनेक्शन दिये जा चुके हैं, आज देश में हर दिन एक लाख से ज़्यादा घरों को पाइप से पानी के नए कनेक्शन से जोड़ा जा रहा है, स्वच्छ पानी मद्यंबर का गरीब का न स्रिप जीवन बहतर बनाता है, बलकि उन्हें अनेक गंबीर बिमारियों से भी बचाता है, साथियों, सहरी छेत्र में भी बिहार के लाखों लोगों को शुद्ध पानी के कनेक्शन से जोड़ने का काम तेजी से चल रहा है, पूरे बिहार में अम्रुत योजरा के तहट लगबग 12 लाख परिवारों को शुद्ध पानी के कनेक्शन से जोड़ने का लक्ष है, इसमें से करीब 6 लाख परिवारों तक ये सुविदा पहुँच चुकी है, बाकी परिवारों को भी बहुत जल्द, स्वच्छ जल्द की सुविदा उपलब्द हो जाएगी, आज जिन परियोजनाओं का सिलान्यास किया गया है, वो इसी संकल्प का हिस्सा है, साथियों, शहरी करण आज के दोर की सच्चाई है, आज पूरे विश्व में शहरी छेत्रों की संख्या बढ़ रही है, भारत भी इस वैश्वीक बडलाव का अपवाद नहीं है, लेकिन कई दसकों से हमारी एक मानसिक्ता बन गई थी, हमने ये मान लिया था, जैसे कि शहरी करण खुद में एक बहुत बड़ी समझ्या है, एक बहुत बड़ी बाधा है, लेकिन मेरा सोचना कुछ अलग है, अगर समझ्या लगती हैं, तो उसमें आउसर भी उपलब्द है, बाबा साब आम्मेड करने तो उस दोर में ही इस सच्चाई को समझ लिया था, और वो शहरी करण के बड़े समर्थक थे, उन्होंने शहरी करण को समझ्या नहीं माना, उन्होंने ऐसे सहरों की कलपना की थी, जहां गरीब से गरीब व्यक्ति को भी आउसर मिले, जीवन को बहतर करने के रास्ते उनके लिए खुले, आज आवशक है कि हमारे शहरों में संभावनाए हो, सम्रुद्धि हो, सम्मान हो, सुरक्षा हो, ससक्त समाज हो और आदूनिक सुविदाएं भी हो, यानि कि शहर ऐसे हो, जहां सभी को, खास कर हमारे युवाओं को आगे बढ़ने के लिए नई और असीम संभावनाए मिले, शहर ऐसे हो, जहां हर परिवार सम्रुद्धि के साथ, सुख के साथ, जीवन जी सके, शहर ऐसे हो, जहां हर किसी को, गरीब को, दलीद को, पिछडे को, महिलाओं को, सम्मानपूर जीवन मिले, जहां सुरक्षा हो, कानून का राज हो, जहां समाज, समाज का हर वर्ग, एक साथ मिल जुल करके रह सके, और सहर ऐसे हो जहां, आदूनिक सुविधाय हो, आदूनिक इन्फासेक्चर हो, यही तो इस अब लिविंग है, यही देश का सपना है, इसी दिशा में देश आगे बढ़ रहा है, और साथियो, आज हम देश में एक नया शहरी करन देख रहे हैं, जो शहर पहले देश के रक्से पर एक करसे थे, या नहीं थे, वो आज अपनी उपस्तिती दर्ज भी करा रहे हैं, और मैसूस भी करा रहे हैं, इन शहरों के हमारे युवां, जो बड़े-बड़े स्कूलों में, कॉलेजों में नहीं पड़े हैं, जो बहुत अमीर परिवारों में से नहीं हैं, वो आज कमाल कर रहे हैं, सफलता के नए आयाम गड़ रहे हैं, कुछ साल पहले तक, शहरी करण का आर्थ होता था, कुछ बड़े शहरों को चमक दमक से भर दो, कुछ गीने चुले शहरों में एक दो शेत्रों में विकास कर दो, लेकिन अब ये सोच, ये तरीका बदल रहा है, और बिहार के लोग, भारत के इस नए शहरी करण में अपना भरपुर योगदान दे रहे हैं, साथियों, आत्म निर्भर बिहार, आत्म निर्भर भारत के मिशन को गती देने के लिए, विशेशकर देश के छोटे शहरों को बर्तमानी नहीं, बविश की जरूरतों के मताबिक तैयार करना बहुत जरूरी है, इसी सोच के साथ, अमरुत मिशन के तहट, बिहार के अनेक शहरों में, जरूरी सुविधाओं के विकास के साथ-साथ, इज अफ लिविंग और इज अफ दूइंग बिजनेस के लिए, बहतर माहोर तैयार करने पर बल दिया जा रहा है, अमरुत मिशन के तहट, इन शहरों में, पानी और सिवरेज के साथ, ग्रीन जोन, पार्क, एलीडी स्ट्रीट लाइट, जैसी व्यवस्थाओं का निर्मान किया जा रहा है, इस मिशन के तहट, बिहार के शहरी छेत्र में, लाखों लोगों को बहतर सिवरेज सिस्टिम से भी जोड़ा गया है, इसमें भी अधिकतर सुविधाएं ऐसी बस्तियों में विक्सित की गई हैं, जहां गरीब से गरीब परिबार रहते हैं, बिहार के भी सौ से ज़्यादा नगर निकायों में साड़े चार लाख LED स्ट्रीट लाइस लगाई जा चुकी हैं, इससे हमारे छोटे शहरों की सडकाव और गलियों में रोशनी तो वैतर हो ही रही है, सैकड़ों करोड की बिजली की बचत भी हो रही है, और लोगों का जीवन आसान हो रहा है, साथियों, बिहार के लोगों का, बिहार के शहरों का तो गंगा जी से बहुत ही गहरा नाता है, राजे के बीस बड़े और महत्वपुन शहर गंगा जी के किनारे ही बसे हुए है, गंगा जी की स्वच्चता, गंगा जल की स्वच्चता का सीधा प्रभाव इन शहरों में रहने वाले करोडों लोगों पर पढ़ता है, गंगा जी की स्वच्चता को ध्यान में रखते हुए ही बिहार में 6,000 करोड रुपे से अधिक की 50 से जादा परियोजनाय स्विक्रत की गई है, सरकार का प्रयास है कि गंगा के किनारे बसे जितने भी शहर है, वहाँ बड़े बड़े गंदे नालों का पानी सीधे गंगा जी में गिरने से रोका जाए, इसके लिए अनेको बॉटर ट्रिक्मेंट प्लांट्स लगाए जा रहे हैं, आज जो पटना में बेवर और करम लिचक की योजना का उद्गाटन हुआ है, उससे एक शेत्र के लाखों लोगों को लाख होगा, इसके साथ ही गंगा जी के किनारे बसे जो गाओं हैं, उन्हें गंगा ग्राम के रुप में भी विक्सित किया जा रहा है। इन गाउं में लाखों सौचाले के निर्मान के बार अब कच्रा प्रबंदन और जैविक खेती जैसे काम के लिए प्रोच्सान दिया जा रहा है। और अविरल बनाने का भ्यान जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे इसमें परियतन के आधुनिक आयाम भी जूड़ते जा रहा है। पूरे भी हो चुके हैं। इसके अलावा चालीस से जादा मोक्षधामों पर भी काम पूरा किया जा चुका है। देश में गंगा किनारे कई जगों पर आधुनिक सुविधाओं से युक्त रिवर फ्रंट पर भी काम तेजी से चल रहा है। पत्ना में तो रिवर फ्रंट का प्रोजेक्ट पूरा हो चुका है। और मुझफरपूर में भी ऐसा ही रिवर फ्रंट बनाने की परियोजना का सलानियस क्या गया है। जब मुझफरपूर के अखाडा गाट, सीडी गाट और चंदवारा गाट उसको विक्सित कर दिया जाएगा तो यह यहां परियटन का भी बड़ा केंद्र बनेंगे। बिहार में इतनी तेजी से काम होगा, काम शुरू होने के बाद पुरा भी होगा, इस बात की कलपना भी देड़ दसक पहले नहीं की जा सकते थी। लेकिन नितिज जी के प्रयासों ने, केंद्र सरकार के प्रयासों ने यह सच कर दिखाया है। मुझे उमीद है, इन प्रयासों से आने वाली छटी महिया की पूजा के दोरान, बिहार के लोगों को विशेश कर बिहार की महिलाओं की दिक्कते कम होगी, उनकी सहुलियत बढ़ेगी। छटी महिया के आसिरवात से हम बिहार के शहरी और ग्रामिन इलाकों, उनको गंदे जल, बिमारी बढ़ाने वाले जल से मुक्ति दिनाले के लिए जी जान से काम करते रहेंगे। चाथियो, आपने सुना होगा, अभी हाली में सरकार ने एक प्रोजेक्ट डॉल्फिन की गोशना की है, और अभी सुशिल मोदी जी इसका बड़ा विस्तार चे वर्णन भी कर रहे थे। इस मिशन का बहुत बड़ा लाब गंगा डॉल्फिन को भी होगा। गंगा नदी के सवरक्षन के लिए गांगे डॉल्फिन का सवरक्षन बहुत जरूरी है। पटना से लेकर भागलपूर तक का गंगा जी का पूरा विस्तार डॉल्फिन का निवास्थान है। इसलिए प्रोजेक्ट डॉल्फिन से बिहार को बहुत अधिक लाब होगा। यहां गंगा जी में बायो डावर्सिटी के साथ साथ परियटन को भी बल मिलेगा। साथ क्यों कोरोना संक्रमन की चुनोती के बीच बिहार के विकाद, बिहार में सुसासन का यबियान निरंतर चलने वाला है। हम पूरी ताकत, पूरे सामर्थ से आगे बढ़ने वाले हैं। लेकिन इसके साथ साथ हर बिहार वासी, हर देश वासी को संक्रमन से बचाओ का संकल्प पल भर भी कभी भी बुलना नहीं है। मास्क, सापसफाई और दोगज की दूरी ये हमारे बचाओ के सबसे कारगर हत्यार है। हमारे वज्यानिक वैक्सिन बनाने में दिनराज जूटे हैं। लेकिन हमें याद रखना है जब तक दबाई नहीं तब तक डिलाई नहीं। इसी निवेदन के साथ एक बार फिर आप सभी को इन विकास परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। धन्यवाद।